आप सभी एस्पिरेंट्स का MySyllabus में स्वागत है। Chhattisgarh Lok Seva Ayog के full syllabus, exam pattern, eligibility criteria, selection process, salary, grade wise हम डिस्कस करेंगे। इस वीडियो को आप अंत तक जरूर देखें क्योंकि आपके सभी प्रश्नों के उत्तर जो छत्तीसगढ़ पब्लिक सर्विस कमीशन से संबंधित है इस वीडियो में मिलेगा। साथ ही हम आपको CGPSC में पास होने के बाद आपको कौन-कौन सा डेजिग्नेशन मिलता है उसको भी डिस्कस करेंगे। आइए ये वीडियो हम शुरू करें उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को क्लिक कीजिए ताकि हमारा अपलोडेड वीडियो आपको नोटिफिकेशन के रूप में मिलता रहे और आप इसका लाभ उठा पाएँ। आइए सबसे पहले हम छत्तीसगढ़ पब्लिक सर्विस कमीशन के Selection Process को जानें। तो इसके मुख्य चार स्टेजेज हैं। पहला रिटन एग्ज़ाम। रिटन एग्ज़ाम में दो तरह का एग्ज़ाम होगा, पहले प्रीलिम्स होगा, उसके बाद आपका मेंस होगा, फिर आपका इंटरव्यू होगा, मेडिकल टेस्ट होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, उसके बाद आपको अपॉइंटमेंट लेटर मिलेगा और आप जॉब ज्वाइन कर पाएंगे।
अब आइए Chhattisgarh Lok Seva Ayog के Exam Pattern को डिटेल में समझते हैं। प्रीलिम्स एग्ज़ाम की बात करें तो दो पेपर देने होंगे। पेपर वन जनरल स्टडीज़ का होगा जिसमें 100 प्रश्न होंगे, 200 मार्क्स के होंगे और दो घंटे का समय होगा। वहीं पेपर टू जनरल एप्टीट्यूड का होगा, 100 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, 200 मार्क्स के होंगे और दो घंटे का समय मिलेगा। ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होंगे जिसमें आपको एक आंसर सेलेक्ट करना है। क्वेश्चंस आपके बाइलिंगुअल होंगे यानी हिंदी और इंग्लिश भाषा में पूछा जाएगा। एक सही जवाब होने पे दो मार्क्स मिलेंगे और एक गलत जवाब देने पे आपके पॉइंट थ्री थ्री मार्क्स यानी one by three marks deduct हो जाएंगे। CGPSC के मेंस Exam Pattern की बात करें तो टोटल सात पेपर्स देने होंगे। पेपर वन लैंग्वेज पेपर होगा जिसमें हिंदी, इंग्लिश और छत्तीसगढ़ी से प्रश्न पूछे जाएंगे। सभी पेपर थ्री आवर्स के होंगे और 200 मार्क्स के होंगे। पेपर टू आपका एस्से का होगा। पेपर थ्री आपका हिस्ट्री, कॉन्स्टिट्यूशन और पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन से क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। पेपर फोर आपका साइंस एंड टेक्नोलॉजी से होगा। पेपर फाइव आपका इकोनॉमिक्स एंड ज्योग्राफी से होगा। पेपर सिक्स आपके मैथमेटिक्स और लॉजिकल एबिलिटी से होगा। पेपर सेवन आपके फिलोसफी एंड सोशल साइंस से होगा। टोटल मेंस आपका 1400 मार्क्स का होगा। वहीं इंटरव्यू की बात करें तो इंटरव्यू 150 मार्क्स का होगा। आपका सिलेक्शन मेंस और इंटरव्यू के मार्क्स पे डिपेंड करता है। मेंस और इंटरव्यू का मार्क्स टोटल 1550 मार्क्स का होगा।
छत्तीसगढ़ पब्लिक सर्विस कमीशन के Eligibility Criteria में Age Limit मिनिमम 21 साल, मैक्सिमम 30 साल है। अपर Age Limit 35 साल तक है जो छत्तीसगढ़ के निवासी हैं और 10 साल का एज रिलैक्सेशन फीमेल कैंडिडेट को मिलेगा। एस टी, एस सी और ओबीसी का एज रिलैक्सेशन छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट के रूल रेगुलेशन के अकॉर्डिंग होगा। वहीं एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें तो मिनिमम क्वालिफिकेशन ग्रेजुएशन होना चाहिए किसी मान्यता प्राप्त कॉलेज या यूनिवर्सिटी से। Chhattisgarh Lok Seva Ayog का एग्ज़ाम पास करने के बाद ग्रेड ए के अफसर होंगे, जिसमें आपका designation deputy district magistrate, deputy superintendent of police या अकाउंटिंग ऑफिसर या जेल सुपरिटेंडेंट, डिस्ट्रिक्ट फाइटर या असिस्टेंट रजिस्ट्रार या छत्तीसगढ़ सबऑर्डिनेट अकाउंटिंग सर्विस होगा, जिनमें आपकी सैलरी छप्पन हज़ार सौ रुपये है और ये इनिशियल सैलरी है। अब आइए छत्तीसगढ़ पब्लिक सर्विस कमीशन के सिलेबस को डिटेल में समझें। प्रीलिम के सिलेबस की बात करें तो पेपर वन में सामान्य विज्ञान एवं पर्यावरण, राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय महत्व की वर्तमान घटनाएं, भारत का इतिहास एवं स्वतंत्र भारत, भूगोल, भारतीय राजनीति एवं अर्थव्यवस्था, खेलकूद, छत्तीसगढ़ का भूगोल, इतिहास तथा संस्कृति, छत्तीसगढ़ की राजनीति एवं अर्थव्यवस्था, सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी, अनुसूचित जाति एवं जनजाति। वहीं पेपर टू एप्टीट्यूड का होगा, जिसमें बोधगम्यता, संचार कौशल सहित अंतर्वैयक्तिक कौशल, तार्किक कौशल एवं विश्लेषणात्मक क्षमता, निर्णय लेना और समस्या समाधान, सामान्य मानसिक योग्यता, आधारभूत संख्यन, आंकड़ों का निर्वचन, हिंदी भाषा में बोधगम्यता कौशल दसवीं कक्षा स्तर के होंगे। इसको बहुत ध्यान से पढ़ें। CGPSC के मेंस एग्जाम के पैटर्न की बात करें तो सबसे पहले पेपर वन में इंग्लिश में आपके प्रश्न articles, verbs, sentence rearrangement, unseen passages, antonym, synonym, subject verb agreement, error correction, idioms and phrases, vocabulary, tense, fill in the blanks, grammar बहुत अच्छे से पढ़ें। वहीं हिंदी में आपके प्रश्न संधि विच्छेद, क्रिया से भाववाचक संज्ञा बनाना, रचना एवं रचयिता, वर्तनी की सामान्य अशुद्धियां तथा शब्दों के शब्द रूप, शब्दों के स्त्रीलिंग, बहुवचन, किसी वाक्य को अन्य लिंग में परिवर्तन, मुहावरा व उनका अर्थ, अशुद्ध वाक्यों के शुद्ध रूप, विलोमार्थी शब्द, समानार्थी पर्यायवाची शब्द, अनेक शब्दों के एक शब्द, कहावतें व लोकोक्तियाँ के अर्थ। छत्तीसगढ़ी भाषा में आपका छत, प्रश्न छत्तीसगढ़ भाषा का विकास एवं इतिहास, लोक भाषा का साहित्य और प्रमुख साहित्यकार, छत्तीसगढ़ी व्याकरण, शब्द साधन, व्याकरण, संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया विशेषण इससे होंगे। पेपर टू में एसे के सिलेबस की बात करें तो इसको दो पार्ट में डिवाइड किया गया है। पार्ट वन जो है वो नेशनल और इंटरनेशनल इश्यूज़ के एसे होंगे, चार एसे पूछे जाएंगे, दो का आंसर करना है। वही पार्ट टू में छत्तीसगढ़ से रिलेटेड एसे पूछे जाएंगे, इसमें भी चार एसे पूछे जाएंगे, दो का आंसर करना है। वर्ड काउंट मैक्सिमम 750 होना चाहिए और एक एसे पे 50 मार्क्स दिया हुआ है।
पेपर थ्री आपके जनरल स्टडीज़ से होंगे, जिसमें आपके प्रश्न history of India, history of Chhattisgarh से होंगे। साथ में पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन और कॉन्स्टिट्यूशन से भी आपके प्रश्न होंगे। बहुत अच्छे से सिलेबस को देखें क्योंकि हमने डिटेल्स में सिलेबस दिया है जो आपके स्क्रीन पे दिख रहा है। पेपर फोर जनरल साइंस का है, जिसमें आपके प्रश्न केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी से होंगे। साथ में एप्टीट्यूड, मेंटल एबिलिटी से आपके प्रश्न होंगे। इसके अलावा बिहेवियरल साइंस से भी आपके प्रश्न पूछे जाएंगे। हमने सिलेबस को डिटेल्स में दिया है, आप इसको स्क्रीन पे देखें और इसको अच्छे से पढ़ें। पेपर फाइव आपका इकोनॉमिक्स और ज्योग्राफी से होगा, जिसमें इंडिया और छत्तीसगढ़ का इकोनॉमिक्स और इंडिया और छत्तीसगढ़ के ज्योग्राफी से आपके प्रश्न होंगे। हमने सिलेबस को डिटेल्स में दिया है, आप जैसा कि स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। बहुत अच्छे से इस सभी टॉपिक्स को पढ़ें। पेपर सिक्स आपका मैथमेटिक्स और लॉजिकल रीजनिंग, लॉजिकल एबिलिटी से होगा, जिसमें arithmetic, rational numbers, coordinate geometry, binary digit system, change in binary number to decimal number, decimal number to binary number, algorithm methods, data analysis, mathematical operation, basic numeric, logical reasoning से प्रश्न पूछे जाएंगे। बहुत अच्छे से इस सभी टॉपिक्स को आप पढ़ें। पेपर सेवन की बात करें तो आपके प्रश्न सोशियोलॉजी और फिलॉसफी से पूछे जाएंगे। स्क्रीन पे जैसा कि आप देख पा रहे हैं, दर्शन की दार्शनिक, समाजशास्त्र, छत्तीसगढ़ के सामाजिक पहलू, इससे आपके प्रश्न होंगे। बहुत अच्छे से इस सभी टॉपिक्स को पढ़ें, हमने डिटेल्स में दिया है। छत्तीसगढ़ व इंडिया के सभी government jobs update, syllabus, exam pattern, eligibility criteria, selection process, current affairs, mathematical tricks के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें।